तो आज मैं बनाने वाली हूँ हैलोईन बुकमार्क्स यूजिंग डूदल पैटन्स, तो लेट्स गो तो आज की इस वीडियो को बनाने के लिए मैं गई ओनलाइन सीखने की कैसे बनाते हैं पैटन्स डिजिटली प्रॉपर टेकनीक और मिथेट से तो मैं अगरे यूट्यूब में मैंने सर्च किया हाउ टो ड्रॉप पैटन्स डिजिटली और मुझे बहुत सारी वीडियोस मिली तो अब मुझे इन वीडियोस को देखना पड़ेगा उसके लिए मेरे को देना पड़ेगा थोड़ा टाइम जो मैंने दिया तो मैं देख रही हूँ मैं बहुत सी वीडियोस देख रही हूँ फाइनली मुझे तो ड़ा आइडिया लग गया है कि कैसे बनेंगे ये पैटन्स तो चलो चलते हैं आगे बढ़ते हैं हमारी वीडियो के साथ लेट्स को तो सबसे पहला काम है मुझे तो प्लानिंग करने है कि आखे में कौनसे डूडल्स यूज करने वाली हूँ फॉर माइ पैटन्स तो उसके लिए मैंने सबसे पहला काम किया मैं गई फोड़ोशॉप में और मैंने किये डिजाइन थोड़े रैंडम डूडल्स जो डूडल्स मैं सोच रही हूँ है जो जूड़ोश मैं प्लान कर रही हो तो आड इन माइ पैटन उनको मैंने किया रफ स्केच उस पिसकल है पंपिन है बैट है और भी पता नहीं क्या-क्या जो आइडियास मुझे आए वो मैंने बना दिये तो ये हमार हो गया रफ स्केच रफ ब्लानिंग तो टाइम हा गया है जो सीखा था उसको अप्लाइ करने का तो चलो चलते हैं इलस्ट्रेटर में इलस्ट्रेटर में मैंने खोला अपना कैन्वस एंड उसमें कॉल की मैंने हमारी इमिज एक इत करके मैं करने वाली हो इनको ट्रीस तो चलो करते हैं अपना करते हैं अपना करते हैं एंड कलरिंग बगारा करना ही पड़ेगा तो चलो शुरू से शुरू करते हैं अब मैं फिर से बनाने वाली हूँ पंके एंड बाकी हमारे दूगल्स अपना करते हैं अपना करते हैं अपना करते हैं याँ प्राइब भी रोग्ट अवार करते हैं अब लग रहे हैं कुछ इंट्रिस्टिंग डूडल्स तो चलो फड़ापट से हम करते हैं हमारे डूडल्स फिनिश घ्र चाइएग थे अबल्स से एंट टूडल्स फिस वाफ़ापट से पूडल्स तो वेंट यंट खूडल्स चेल्ड़ापट से एंट वी इंट से तपी बल्स ते इंट नाइब प्रेंट से प्याले प्यूले प्यादे वीडिये प्यादे। कर दो कि पर्स टाइम है तो मैंने सोचा कि कुछ सोड़ा सिंपल सा ट्राय करते हैं तो मैंने जो पंपकिन वेब और पॉईजन वगरा है उनको अपने according place कर दिया और उनको align वगारा कर लिया and then मैंने इसको convert कर दिया pattern में अब क्योंकि में को bookmark भी बनाना है तो मैंने सुचा साथ ही साथ मैं एक artboard में bookmark का जो मेरा size है वो लेकर वो भी देख रहूँ तो मैंने वो ही किया मैंने एक और artboard खोला अपने bookmark के size का and then मैंने उसमें हमारा pattern लगा दिया with the background color ये लग तो interesting रहा है लेकिन क्या ये print में भी अच्छा लगेगा ऐसे ही मैंने दो और designs बनाए जिसमें मैंने और जो डूलो बनाए थे उनको utilize किया तो चलो फड़ाफट से करते हैं हम इसको finish आप बताना आप कैसा लग रहा है ये doodle आप कैसा लग रहा है pattern और कैसा लग रहा है bookmark तो ये हो गए हमारे bookmarks ready चलो मैं आपको दिखा दियो तो ये हमारा bookmark number one ये number two और finally number three तो कैसी लगे आपको ये video कैसा लगा आपको मेरा ये process अगर आपको ये अच्छा लगा है तो मैंने एक बनाया था डूडल से coloring page तो आपको वीडियो मिल जाएगी यहाँ पे आप चाहके उसको देखो और येस वो coloring page अवेलेबल भी है आप उसको खईच सकते हो at a very very reasonable price तब तक के लिए stay safe stay healthy stay happy मिलते हैं ने नेक्स वीडियो में बबाइ